आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क। मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। पीएम मोदी के इस फैसले के मुरीद हुए सत्यपाल मलिक, पूर्व राज्यपाल के बदले सुर। क्या बीजेपी से गठबंधन के बाद नाराज है जयंत चौधरी के विधायक? सपा के नेता मनोज पांडे को स्वामी प्रसाद मौर्य ने बताया भाजपा का एजेंट। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। पीएम मोदी के इस फैसले के मुरीद हुए सत्यपाल मलिक, पूर्व राज्यपाल के बदले सुर। चौंकाने वाला दावा लोकसभा चुनाव से पहले पश्चिम यूपी के सियासत इन दिनों गरमाई हुई है। जयंत चौधरी कभी भी इंडिया गठबंधन को छोड़ना एनडीए के साथ जाने का ऐलान कर सकते हैं। उनका एनडीए में जाने का लगभग समय तय है, जिसे लेकर कई तरह की प्रतिक्रिया भी देखने को मिल रही है। ऐसे में पूर्व राज्यपाल और जाट नेता सत्यपाल मलिक ने जयंत को लेकर खुलकर बात की है। उन्होंने माना कि रालोद के एनडीए में जाने से बीजेपी का फायदा होगा। पूर्व राज्यपाल ने एक निजी चैनल से बात करते हुए कहा कि आज जयंत चौधरी बीजेपी के साथ हैं, उनके जाने से बीजेपी को फायदा होगा। जाट से पहले बहुत बड़े पैमाने पर बीजेपी के साथ थे, जयंत के जाने से और सहूलियत हो जाएगी। उन्होंने कहा कि इस फैसले से रालोद और बीजेपी दोनों को फायदा होगा। सपा रालोद के गठबंधन पर सत्यपाल मलिक ने कहा, इन दोनों दलों का गठबंधन व्यवहारिक नहीं था। पश्चिम यूपी के जाटों से सपा स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। लोगों को लगता है कि अखिलेश उनके साथ सीटों को लेकर अन्याय कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अच्छा होता कि रालोद और सपा मिलकर चुनाव लड़े। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। क्या बीजेपी से गठबंधन के बाद नाराज है जयंत चौधरी के विधायक? अब आरएलडी नेता ने दे दी ये प्रतिक्रिया। समाजवादी पार्टी गठबंधन से अलग होकर आरएलडी अब एनडीए गठबंधन के साथ चली गई है। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न दिए जाने के बाद जयंत चौधरी ने मीडिया के सामने इसके संकेत दे दिए थे। सपा गठबंधन से अलग होने के बाद कुछ मीडिया रिपोर्टर्स ने दावा किया गया कि आरएलडी के चार विधायक नाराज चल रहे हैं और वो पार्टी के फैसले से खुश नहीं है। अब इन खबरों का आरएलडी के राष्ट्रीय प्रवक्ता अनिल दुबे ने एक खंडन किया है। उन्होंने कहा कि कुछ न्यूज़ चैनल ये, ये पुख्ता खबर चला रहे हैं कि हमारे कुछ विधायक जयंत चौधरी से नाराज है। बरौलन में घमासान है। आरएलडी का हर विधायक, पदाधिकारी और एक एक कार्यकर्ता चौधरी जयंत सिंह जी के हर फैसले के साथ है। अफवाहों पर ध्यान न दें। लेकिन अब अनिल दुबे और जैनब सिलदर ने इस खबरों और दावे का खंडन कर दिया है। बता दें कि अब यूपी में आरएलडी के 9 विधायक हैं। इस बार विधानसभा चुनाव आरएलडी ने सपा के साथ गठबंधन में लड़ा था और 8 सीटों पर जीत दर्ज की थी। इसके बाद उपचुनाव में भी एक सीट पर जीत दर्ज की थी। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। सपा ने नेता मनोज पांडे को स्वामी प्रसाद मौर्य ने बताया भाजपा का एजेंट। समाजवादी पार्टी सपा के नेता और पार्टी अध्यक्ष के बेहद करीबी मनोज पांडे पर उनकी ही पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने हमला बोला है। मनोज पांडे के बयान पर पलटवार करते हुए स्वामी प्रसाद ने उन्हें भारतीय जनता पार्टी का एजेंट करार कर दिया है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों के बीच समाजवादी पार्टी में अंतर्कलह खुलकर सामने आने लगी है। सपा के नेता मनोज पांडे और स्वामी प्रसाद मौर्य के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है। मनोज पांडे के संतुलन खो देने वाला बयान भी स्वामी प्रसाद मौर्य ने पलटवार किया गया है। उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए सोमवार को कहा कि जैसे कांग्रेस पार्टी के आचार्य प्रमोद कृष्णम भाजपा के एजेंट की तरह काम कर रहे थे, वैसे ही मनोज पांडे भी है जो हमारी पार्टी में रहकर भाजपा के एजेंट के रूप में कार्य कर रहे हैं। एक सवाल का जवाब देते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि अभी भी किसी भी नेता के लिए कोई भी सीट तय नहीं हुई है। बैठक कर रहे शीर्ष नेतागण तय करेंगे कि किसको कहां लड़ना है। अभी सीट तय नहीं हुई है। इस दौरान अयोध्या जाने के सवाल पर स्वामी प्रसाद मौर्य ज्यादा कुछ नहीं बोले और टाल गए। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। आप इसे Insta, Hike, Quik, Twitter, Facebook कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त तो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।